दोस्तों, वर्ल्ड कप के बाद भारत का दोबारा मैच हुआ तो उस मैच में सूर्य कुमार यादव ने पूरी तरह ऑस्ट्रेलिया की टीम को धोके रख दिया और दोस्तों, आखिरी गेंद पर रिंकू सिंह ने छक्का लगाकर भारत को बड़ी जीत दिलवाई। जहां दोस्तों, वर्ल्ड कप के फाइनल में भारत की टीम ऑस्ट्रेलिया से हार गई थी और दोस्तों, उसके बाद अब भारत का पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का पहला टी ट्वेंटी मैच में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पूरी तरह धूल चटा दी। जहां दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने भारत को जीतने के लिए 208 रनों का टारगेट दिया था। जहां दोस्तों, ये टारगेट अगर भारत हासिल कर लेता तो वो इतिहास बना देता, क्योंकि भारत की टीम ने इससे पहले इतना बड़ा टारगेट हासिल नहीं किया था। और दोस्तों, जब इसके बाद भारत की टीम की तरफ से सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन ने कमाल का प्रदर्शन करा तो फिर ऑस्ट्रेलिया की टीम केवल मुंह देखती रह गई। जहां सूर्य ने 80 रन बनाए थे तो दोस्तों ईशान किशन ने अंठावन रनों की शानदार पारी खेली थी, लेकिन आखिरी में रिंकू सिंह 22 रन बनाकर नॉट आउट रहे और उन्होंने ही भारतीय टीम को आखिरी में जीत दिलवाई थी और एक शानदार फिनिश किया था। जहां ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी जॉस इंग्लिस ने 50 गेंदों में 110 रनों की बेहतरीन पारी खेली थी, लेकिन इस मैच में सूर्य कुमार यादव को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया उनकी शानदार बैटिंग के लिए। लेकिन दोस्तों, जहां भारत की टीम फाइनल में ऑस्ट्रेलिया से हार गई थी, अब दोस्तों उसके बाद भारत ने टी ट्वेंटी मैच में ऑस्ट्रेलिया को इतने बड़े स्कोर देने के बाद भी धूल चटा दी है, जिसके बाद भारतीय फैंस को थोड़ी खुशखबरी हाथ लगी है। जहां फाइनल की हार के बाद सभी दर्शक पूरी तरह उदास बैठे थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की टीम को पहले टी ट्वेंटी मैच में इतनी बुरी तरह हराने के बाद भारत के फैंस के चेहरे पर थोड़ी बहुत खुशखबरी आई है।